नमस्कार दोस्तों, मैं लेकर आया हूँ Mughal Empire. इससे पहले मैंने Delhisultanate के सारे ही वीडियोस, तीन वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं, स्लेव डायनेस्टी के, खिलजी डायनेस्टी के और तुगलक डायनेस्टी के। अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Mughal Empire के बारे में। Mughal Empire में दो लेक्चर में कवर करूँगा। 1526 से 1707 ये मेन Mughal Empire जो Medieval India का पार्ट है वो होता है, और बाकी जो 1707 जब औरंगजेब का डेथ हो जाता है उसके बाद जो Mughal Empire है, मुग़ल है, उसको हम लोग लेटर मुग़ल्स कहते हैं, बाद के मुग़ल के नाम से जानते हैं। तो कैसे मुग़ल साम्राज्य का यहाँ पर पदार्पण हुआ, किस तरह से मुग़ल साम्राज्य इस्टेब्लिश किया गया, वो देख लेते हैं। तो दिलावर खान, जो कि Ibrahim Lodi हमने देखा था, लोदी वंश का सबसे अंतिम शासक है और Delhisultanate का भी सबसे अंतिम शासक है। उनका बेटा है दिलावर खान, भाई है आलम खान और राणा सांगा। राणा सांगा जो है वो मेवाड़ के रूलर हैं और Ferghana का रूलर कौन है? Babur. Ferghana अफ़गानिस्तान में है, राइट। तो दिलावर खान, आलम खान और राणा सांगा ने Babur को इनवाइट किया था, क्योंकि Babur आ, का एक दोस्त था जिसने उसको सिखाया था कि किस तरह से कैनन और गन पाउडर, बारूद और तोप का प्रयोग किस तरह से किया जाना चाहिए वॉर में, क्योंकि Ibrahim Lodi से को डिफीट कर पाना Babur के लिए काफ़ी मुश्किल था। और इसी पानीपत की लड़ाई में वो उनका दोस्त लेकर आ जाता है कैनन और गन पाउडर, राइट। तो इसका यूज़ करके, तोप और बारूद का यूज़ करके Ibrahim Lodi को डिफीट किया था Babur ने, राइट। सो दिलावर खान, आलम खान और राणा सांगा ने उनको इनवाइट किया Babur को डिफीट करने के लिए। और 21 अप्रैल 1526 <coughs> को Babur ने पानीपत की पहली लड़ाई में डिफीट कर दिया Ibrahim Lodi को। और ये पहला बैटल है। क्वेश्चन यहाँ से बन के आ सकता है कि भारत की किस बैटल में पहली बार तोप और बारूद का प्रयोग किया गया, गन पाउडर और कैनन का प्रयोग किया गया, तो वो है पानीपत का फर्स्ट बैटल। इसके बाद इसने इनको डिफीट करके मुग़ल डायनेस्टी, मुग़ल वंश या Mughal Empire की स्थापना की बैटल ऑफ पानीपत के बाद। इसके बाद Babur जो है वो चार साल तक रूल करता है, 1526 से 1530 तक। 16 मार्च 1527 को Babur बैटल ऑफ खनवा में राणा सांगा को डिफीट कर देता है, क्योंकि Babur को लगता है कि कहीं राणा सांगा चैलेंज हो सकते हैं, चुनौती हो हो सकते हैं, इसीलिए बैटल ऑफ खनवा में उनको वो डिफीट कर देता है और दिल्ली और Agra वाला क्षेत्र पूरा का पूरा अपने अधीन ले लेता है। इसके बाद घाघरा के बैटल में Babur ने अफ़गानी फोर्सेस जो थे उनको भी डिफीट किया है, और मतलब जो बाकी के हिमायती थे Babur के, जितने भी दुश्मन थे उनको एक साथ Babur ने बैटल ऑफ घाघरा में डिफीट कर दिया है। ये हरियाणा में ये लड़ाई लड़ी गई थी।
इसके बाद जब लगा कि अब उसको कोई भी चैलेंज देने वाला नहीं है, मतलब हर कोई उनका सुजरानिटी या आधिपत्य एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है, तो बाबर ने खुद को बादशाह या पदशाह की उपाधि ली। बाबर को कलंदर भी कहा जाता था। ये भी क्वेश्चन बन के आता है, बाबर को क्या कहा जाता है, तो बाबर को कलंदर भी कहा जाता था, राइट। इसके बाद बाबर ने अपनी ऑटोबायोग्राफी, जैसे फुतूहत फिरोज शाही फिरोज शाह ने लिखी थी, ठीक उसी तरह से बाबर ने लिखी है तुर्की भाषा में ही तुजुक बाबरी, और जिसको अब्दुल रहीम खान खाना ने क्या किया है, बाबरनामा में कन्वर्ट कर दिया है। मतलब Babarnama Abdul Rahim Khan Khana, Tuzuk Baburi, Babur, autobiography of Babur, translation by Abdul Rahim Khan Khana, right. इसके बाद बाबर <coughs> क्या था, तो तुर्क था। बाय ओरिजिन क्या था, तुर्क था। जैसे कहते हैं by origin Mongol, by origin Persian, by origin Arab, तो यहाँ पे ये बाबर क्या था, बाबर तुर्क था। इसके बाद बाबर का बेटा है Humayun, तो जो कि बाबरनामा का यहाँ जिक्र हुआ है, तो Humayun नामा Humayun की बहन गुलबदन बेगम लिखती हैं और 1530 में बाबर का डेथ हो जाता है। बाबर के डेथ होने के बाद Humayun राजा बनता है। Humayun बादशाह की के पोस्ट पे बैठता है और Humayun का लिटरल मीनिंग है फॉर्चुनेट, भाग्यवान, लेकिन मुग़ल साम्राज्य का सबसे अनफॉर्चुनेट किंग Humayun है। क्यों है अनफॉर्चुनेट? तो पहले जब रूल कर रहा है 1530 से 1540 के दरमियान, तो शेरशाह सूरी काफ़ी चैलेंज कर रहा है Humayun को और बार बार आकर डिफीट कर दे रहा है, कभी कन्नौज की लड़ाई में, कभी चौसा की लड़ाई में, राइट। तो ये उनके लिए रूल करना काफ़ी टफ हो गया है और फिर उनको बाद में दिल्ली छोड़ के जाना पड़ा है 1540 में और शरण लेनी पड़ी है पर्शियन किंग के पास। बाद में जब वो वापस रीगेन करते हैं तो भी ज़्यादा समय तक रूल नहीं कर पाते हैं। इसीलिए Humayun को कहा गया है most unfortunate king of Mughal empire, right. So 1539 AD में बैटल ऑफ चौसा, चौसा बिहार में है, और Humayun ने को डिफीट किया था शेरशाह सूरी ने। यहीं पर Humayun को मार भी दिया जा सकता था शेरशाह सूरी के द्वारा, लेकिन मुल्ला बख्श ने जान बचा ली थी Humayun की, राइट। तो यहाँ से ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किसने जान बचाई थी Humayun की, तो मुल्ला बख्श ने। 1540 में बैटल ऑफ कन्नौज होता है, कन्नौज यूपी में है, जिसको बैटल ऑफ बिलग्राम भी <laughs> कहा जाता है। शेरशाह को फाइनली वहाँ, शेरशाह सूरी ने वहाँ फाइनली Humayun को डिफीट कर दिया है और Humayun को दिल्ली छोड़ना पड़ा है। शेरशाह सूरी दिल्ली का शासक बन गया है इंस्टीड ऑफ Humayun. अब Humayun के बदले, Humayun की जगह पे इन प्लेस ऑफ Humayun कौन बन गया है, शेरशाह सूरी बन गया है। शेरशाह सूरी का जो रूल है वो 1540 से लेकर 1555 तक शेरशाह या उसके फैमिली के कोई लोग, सिकंदर सूरी हो या आदिल शाह सूरी हो, इन लोगों ने रूल किया है 1555 तक, राइट। और Humayun <coughs> चला गया ईरान की तरफ।
और अमरकोट, रास्ते में अमरकोट में उसने हमीदा बानो बेगम से शादी की, जहाँ पर Akbar का जन्म हुआ 23 नवंबर 1542 को Akbar का जन्म हुआ। और Humayun पर्शिया के लिए फिर चला गया। पर्शिया में उसका रूलर था, पर्शिया का उस समय, ईरान का उस समय रूलर था शाह तमशबा। शाह तमशबा ने Humayun की मदद की और शाह तमशबा की मदद से Humayun फिर से दिल्ली जीतता है जुलाई 1555 में। बीच में अगर शेरशाह सूरी के बारे में थोड़ी सी जानकारी चाहिए तो शेरशाह सूरी ने जीटी रोड बनवाया था, ग्रैंड ट्रंक रोड बनवाया था, जो कि पाकिस्तान वाले लाहौर पेशावर वाले इलाके से चला आता था, ढाका तक जाता था। बाद में वही जी एन एच वन और एन एच टू हुआ, दिल्ली से कोलकाता एन एच टू और दिल्ली से अमृतसर एन एच वन, ये दोनों कंबाइंड रूप से जो इंडिया में रह गए उनको कहा गया ग्रैंड ट्रंक रोड। शेरशाह सूरी ने अपना मकबरा खुद ही बनवाया था सासाराम बिहार में, क्योंकि बिहार सूबा का ही सूबेदार हुआ करता था पहले। और उसके बाद शेरशाह सूरी ने पुराना किला बनवाया था दिल्ली में, और पुराना किला में ही एक लाइब्रेरी भी बनवाया था जिसका नाम था शेरमंडल। यही शेरमंडल लाइब्रेरी है जिससे Humayun की वापस आते वक्त सीढ़ियों से गिर के मृत्यु हो गई थी 24 जनवरी 1556 को। तो Humayun जब वापस लाइब्रेरी से आ रहा था तो गिरकर, सीढ़ियों से गिरकर इसकी मृत्यु हो गई। और ज, मतलब 1555 में रूल करना स्टार्ट किया है दोबारा और 1556 के जनवरी में ही इसकी मृत्यु हो गई। तो महज 6-7 महीने ही रूल कर पाता है। इसलिए कहा गया कि Humayun सबसे ज़्यादा अनफॉर्चुनेट किंग था। Humayun के बाद Akbar, चूँकि Humayun का डेथ अनाया आकस्मिक ही हो गया, तो Akbar काफ़ी कम उम्र में 13 साल और कुछ 4 महीने में ही Akbar जो है सबसे यंगेस्ट किंग ऑफ इंडिया बन गया। इसके बाद आते ही Akbar को एक बैटल झेलना पड़ा। हालांकि उस समय बैरम खान सारा कुछ लीड कर रहे थे। तो सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत, जैसे ही Humayun का डेथ हुआ, एक और राजा है दिल्ली के आसपास, हेमू, हेमू चैलेंज कर रहा है अब, क्योंकि उसको लगा कि Humayun के जाने के बाद कमज़ोर हो जाएगा मुग़ल साम्राज्य, तो इसने उसने चैलेंज करना स्टार्ट किया है। तो Akbar ने हेमू को सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत में 1556 में डिफीट कर दिया है। इसके बाद उस समय गार्जियन जो Akbar के थे उनका नाम है बैरम खान। तो कभी भी अगर क्वेश्चन पूछे who was guardian of Akbar, तो आंसर इज़ बैरम खान, और उनका टीचर था अब्दुल लतीफ़। इसके बाद 1561 में बैरम खान की मृत्यु हो गई। हज यात्रा पे भेजा था, वहीं पर रास्ते में बैरम खान की मृत्यु हो जाती है। 1562 में Akbar ने कछवाहा प्रिंसेस हीरा कंवर से शादी की, उन्हीं का नाम है जोधाबाई। यहाँ पर एक चीज़ कुछ गलत लिखा हुआ है, मानसिंह उनके भतीजे थे, ब्रदर का बेटा था, son of brother of Jodhabai Mansingh. तो मानसिंह को हाईएस्ट मिनिस्टर बनाया गया है आ, किसके राज में? Akbar के राज में। तो ये यहाँ पे ब्रदर नहीं होना चाहिए, नेफ्यू होना चाहिए, नेफ्यू ऑफ जोधाबाई। इसके बाद मेवाड़, मेवाड़ के लिए ये है कि Akbar ने उदय सिंह, उदय सिंह कौन है? तो राणा प्रताप के, महाराणा प्रताप के पिताजी हैं उदय सिंह।
Defeated Uday Singh, Jaimal and Patta, minister of Uday Singh fought bravely. तो ये जयमाल और पट्टा जो उदय सिंह के मिनिस्टर थे उन्होंने काफ़ी ब्रेवली लड़ा है, मेवाड़ भी जीत लिया है। हालांकि मेवाड़ ने कभी भी Akbar की सुजरेनिटी एक्सेप्ट नहीं की है, बैटल जारी रखा है। 1576 में आप अगेन देखेंगे महाराणा प्रताप और Akbar के बीच में लड़ाई होगी, जिसमें Akbar की तरफ से अगेन मानसिंह लीड करेंगे। तो Battle of Haldighati, ये भी ध्यान रखिएगा कब हुआ, 1576 में Akbar ने महाराणा प्रताप को डिफीट कर दिया और Akbar की तरफ से मानसिंह ने इस लड़ाई को लड़ी है, ठीक है। उसके बाद मेवाड़ ने कभी भी उनकी सुजरेनिटी या सबऑर्डिनेशन एक्सेप्ट नहीं करा Akbar ने, Akbar का। तो ये भी बहुत <laughs> इंपॉर्टेंट चीज़ है कि किस राज्य ने कभी भी अपने पूरे शासनकाल के दौरान या कभी भी Akbar की सुजरेनिटी या Akbar का आधिपत्य कभी भी स्वीकार नहीं किया, तो वो है कौन सा, मेवाड़। इसके बाद 1582 में Akbar ने अपने कैपिटल को बना दिया कहाँ पर, Agra में। तो अभी तक जहाँ दिल्ली से रूल कर रहे थे अब Agra से रूल करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर Agra फोर्ट बनवाया है Akbar ने, जो Agra में लाल किला है वो Akbar ने बनवाया है, राइट। तो बुलंद दरवाज़ा, फतेहपुर सिकरी, आ, ये 1582 में ही गुजरात जीत लिया है Akbar ने, और इसी खुशी में बुलंद दरवाज़ा और पूरे का पूरा फतेहपुर सिकरी उन्होंने बसाया है वहाँ पर, ठीक है। 1601 में ये Akbar का अंतिम विक्ट्री माना जाता है मध्य प्रदेश वाले रीजन में, असीरगढ़ खांडेस खांडेस वाले रीजन में Akbar का ये अंतिम विजय माना जाता है 1601 में। इसके बाद एक इंसिडेंट ये हुआ था कि जहांगीर ने रिवोल्ट कर दिया है Akbar के खिलाफ, क्योंकि अबुल फजल और मानसिंह ये चाहते थे कि इंस्टीड ऑफ जहांगीर, जहांगीर के बदले राजा किसको बनाया जाए Akbar के बाद, तो जहांगीर का जो बड़ा बेटा है खुसरो, उसको राजा बनाया जाए। तो ही रिवोल्टेड अगेंस्ट Akbar, क्योंकि मिर्ज़ा अजीज़ कूका, मान सिंह या अब्दुल लतीफ़ चाहते थे कि खुसरो सन ऑफ जहांगीर को अगला राजा Akbar के बाद बनाया जाए। जहांगीर ने खुद को इलाहाबाद में किंग, नेक्स्ट किंग डिक्लेयर कर दिया कि अब Akbar के जाने के बाद मैं अगला राजा बनूंगा, और ये उसने सेल्फ डिक्लेरेशन कहाँ कर दिया, जहांगीर जहांगीर ने कहाँ पर, इलाहाबाद में। और ऐसे में Akbar जो है वो कॉल करते हैं, खांडेस वाले रीजन में रह रहे हैं कौन, अब्दुल अबुल फजल। तो अबुल फजल को जब वापस बुलाते हैं तो बुंदेला राजाओं, बुंदेला सरदारों के साथ मिलकर जहांगीर ने प्लान कर लिया कि अबुल फजल को मार देना है। तो बुंदेला सरदार से अबुल फजल को मरवा दिया किसने, जहांगीर ने, राइट। इसके बाद रिलीजियस पॉलिसी ऑफ Akbar अगर देखेंगे तो जो फिरोज शाह तुगलक के ज़माने से चला आ रहा है जिजिया या पिलग्रिमेज टैक्स, अगर कोई भी तीर्थ यात्रा पर जाता था तो उसको कर देना होता था, या कोई भी अगर इस्लाम एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, अपने रिलीजन में रहना चाह रहा है, तो उसको भी कर देना होता था। तो ये सारा चीज़ Akbar ने क्या कर दिया है, एबॉलिश कर दिया है। इसके बाद Akbar ने 1575 एडी में इबादत खाना इस्टेब्लिश किया है फतेहपुर सिकरी में। यहाँ पर क्या होता था कि जितने भी रिलीजियस गुरुज होते थे, जो भी अलग अलग धर्मों के धर्म गुरु होते थे, उनको बुलाया जाता था और फिर यहाँ पर धर्म नीति की बात होती थी और हर एक धर्म गुरु को ये कहा जाता था कि दूसरे धर्म का जो भी अच्छा चीज़ है वो आप अपने धर्म में एक्सेप्ट करवाइए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कशन होता था, जिसको आप कह सकते हैं शास्त्रार्थ जैसा जो चीज़ एंशिएंट इंडिया में देखने को मिलता है, वैसा ही कुछ डिस्कशन इबादत खाना फतेहपुर सिकरी में Akbar के ज़माने में होता था। 1579 में Akbar ने क्या किया, मजहरनामा डिक्लेयर कर दिया। ये मजहरनामा क्या है, तो कहा कि अब से कोई मौलवी या मौलाना इस्लाम में क्या लिखा हुआ है, कुरान में क्या लिखा हुआ है, ये डिक्लेयर नहीं करेंगे। ऐसा ये इंटरप्रेट करने का केवल और केवल अधिकार अब राजा के पास है। तो डिक्लेयर इस इंसान कामिल and only interpreter of Islam, अब केवल और केवल एक व्यक्ति इस्लाम को इंटरप्रेट करेगा और वो कौन है, राजा Akbar बादशाह, राइट। 1582 में Akbar ने एक नया धर्म इस्टेब्लिश कर दिया, जिस धर्म का नाम रखा दीन इलाही या तौहीद इलाही। दीन इलाही या तौहीद इलाही Akbar ने 1582 में कहा और कहा कि जो भी व्यक्ति इस धर्म को एक्सेप्ट करता है उसे 20 और लोगों को जोड़ना पड़ेगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या कीजिए, 20 और लोगों को अपने साथ इस धर्म में जोड़िए, राइट। और Akbar के डेथ के बाद ये इररिलेवेंट हो गया, Akbar के डेथ के बाद ये ज़्यादा दिनों तक नहीं चल पाता है। अबुल फजल और बीरबल ने ये दीन इलाही और तौहीद इलाही जो धर्म इस्टेब्लिश किया गया था उसको एक्सेप्ट किया था। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उनके दोनों नवरत्न में से थे Akbar, अबुल फजल और बीरबल, राइट। रेवेन्यू पॉलिसी अगर Akbar का देखा जाए तो आईन दहसला, आईन दहसला ये राजा तोदरमल ने दिया था कि 10 साल में जितना भी उपज हुआ है, प्रोडक्शन हुआ है, उसके बेसिस पर टैक्स का फिक्सेशन होना चाहिए, टैक्स लगाया जाना चाहिए। तो ये 10 साल के प्रोड्यूस के आधार पर आईन दहसला, ये कॉन्सेप्ट दिया किसने था, राजा तोदरमल ने दिया था। कंकूत जो है वो एस्टिमेशन के आधार पे कि कोई भी नया रीजन अगर आया है जिसका हमें पिछले 10 साल का हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं है, तो उसमें एस्टिमेशन के आधार पर आ, <clears throat> क्या किया जाता था, टैक्स लगाया जाता था। और जब्ती तो चाहे आईन दहसाला वाला रीजन हो या कंकूत वाला रीजन हो, या तो बहुत पहले से Akbar के पास हो या फिर नया रीजन हो, दोनों जगह पर अगर कहीं पे भी प्रोडक्शन अनुमान के मुताबिक नहीं हुआ तो जब्ती कर इस लगा दिया जाता था वैसे रीजन में जो एक्चुअल प्रोड्यूस होता था उसी के आधार पर टैक्स लिया जाता था। इसके बाद Akbar के दरबार में नवरत्न थे। दो हैं राजा जिनके दरबार में नवरत्न हैं। एंशिएंट इंडिया में चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में हैं और Medieval India में Akbar के दरबार में हैं। दो ऐसे राजा हैं जिनके दरबार में अष्ट दिग्गज या अष्ट प्रधान है, मतलब आठ स्कॉलर्स। एक कृष्णदेव राय के दरबार में है और अष्टदिग्गज, और शिवाजी के दरबार में है अष्टप्रधान। ये सारा चीज़ आप एक बार कॉन्सेप्ट देखते रहिएगा। तो इसमें म्यूजिशियन और सिंगर थे Akbar के तानसेन, पोइट थे फैज़ी, बरीद, बीरबल। ये <laughs> बीरबल को कवि प्रिय <coughs> का भी टाइटल दिया गया है। अबुल फजल ने किताब लिखी थी आईने अकबरी, जो आईने अकबरी भी बेसिकली क्या था कि कॉन्स्टिट्यूशन जैसा था, मतलब समरी जैसा था अकबरनामा का, अकबरनामा का समरी जैसा, सारांश जैसा था आईन अकबरी या दरबार अकबरी। इसके बाद बदाऊँ, बदाऊँ जो है वो भी इसमें थे, तो इन्होंने ट्रांसलेट किया महाभारत को पर्शियन में और इसका नाम दिया रज़मनामा। इसके अलावा और भी लोग थे इसमें, मुल्ला दो प्याजा थे, अबुल फजल थे, अब्दुल रहीम खान खाना थे, ये सब Akbar के नवरत्न में से थे। राजा तोदरमल थे जो रेवेन्यू मिनिस्टर हैं उनके। इसके बाद तुलसीदास, तुलसीदास जो है वो कंटेम्प्रेरी थे Akbar के, आ, सूरदास और तुलसीदास कंटेम्प्रेरी थे Akbar के। और Akbar का जो डेथ हुआ है वो 1605 में हुआ है। Akbar के दरबार में दो पेंटर भी थे, दसवंत और जसवंत, और Akbar ने पेंटिंग के लिए कारखाने भी एस्टेब्लिश करवाए थे। तो ये सब कुछ चीज़ें BPSC में एक्स्ट्रा चीज़ें पूछी गई हैं, तो यहाँ से आप Akbar के बारे में और विशेष जानकारी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी एक बार आप देखेंगे, और बाकी जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी वो मैंने आपको इस वीडियो लेक्चर में बताया है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, Prelims की तैयारी अच्छे से करते रहिए। नेक्स्ट लेक्चर में मैं जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब के बारे में डिस्कस करूँगा। Thank you so much.